हाई दोस्तों आईए हम आपको दिखाते हैं इसकल्ड मैनुफेचरिंग फैक्टरी यहां पर जो है हैंडिक्राप इसकल्ड बनती है यह है यह इसकी मसीन है अभी फिलाल में यह फैक्टरी बन दे यहां इसमें ओवर लॉक होती है इसमें यह इसमें यह देखिए इन मसीनों से स्कल्ड बनती है सिलाई होती है यह इनको पट्टियों को जोड़ के स्कल्ड बनाते हैं मावी आपको दिखाते हैं इसकल्ड कैसे बनी हुई है आईए इधर आईए कि यहां सभी स्कल्ड बनी हुई रखती है देखना यह देखो यह इसकल्ड है कि यह देखिए कि यह स्कल्ड है अभी आपको दिखाते हैं विस्तार से अब यह देखिए यह जलो कलर का है बलैक लड़ की पट्टी लगी हुई है कमर पर यह होजरी है यह रिबन है यह नाड़े की काम आती है इसको नाड़ा भी बोलते हैं यह होजरी है कमर पर इसके अंदर रवर्ड लगी हुई है पर अब कि अ मेधीए अच्छे स्कुल्ट इसमें भी ओवर लोक नहीं हुपिने अंट यहां पर और लोक होती है यहां भी ओवर लोक नहीं हुई है कि अभी आपको हम 50 दिखाएंगी जिसमेंं नीचे साइट में ओवर लोक ही चैरल हुआ है अभी देखिये ही यहां देखिये सारा माल रखता हुआ है इसक्तरड का बना हुआ हुआ यह पेकिंग होने के बाद इस तरीगे से तरीगे से पेकिंग करते प्रिक हिन कि और इसमें एम तो उनल पर प्रखे पर यह गाल ह की ओग हुई है जो इसमें नहीं है यह गढ़कि देखिए कैसा कि बिलेक कलर है पत्तिदार कि यह 20 इंची साइज है कि यह सारी यहां पर यह मसीनिया रखी हुई है कि इसमें सब रेग है कटिंग बगएरा है यह बल लोक है कि अ कि यह यहर में में पर्शेया अब आपको दिखातें कैसे अंगर में टांग के करना है तो आज करना है तो इसमें इंगर में लगाई ए और इसको Carroll कर देद देखे जाई कान अब आराम कोई तस दो कान दो अखित और मोई आ यह यह और संकतने तशेचे किस तरीके से तंगा हुआ पीस एक्दम सांदाल कम लिगा है कि इसलेक बहुत ही सांदाल कोwenरा टांग आप यह तंग के एक कि कि अपने ईश्टॉल को दुकान को त propor के हम्रों है उपने हैं कि उसमें कोई ज्याधा हाई पा üzकाम भी नहीं है उसमें पर्छान आपने घर पर जो भी इचार सामान इसमें कोई पेसा नहीं है यह दागा कोने घर आपाइस में पीड्रीन में पैक कर आराम से बेश ते हैं लोगों को वीडियो पसंद आई हो, लाइक करना, कमेंड करना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, सब्सक्राइब के आगे जो है, बेल आइकन बटन जरूर दबा दें, जो हमारी वीडियो आते ही, सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आए, वैसे हमारा काम जो है, मसीनों के उपर है, हम हर तरीके के मसीन आपको दिखाएंगे, जो भी मैनुफेक्शरिंग करती है, अभी इससे पहले हमने पेपर मैनुफेक्शरिंग की मसीन डाली है, अभी और भी डालते रहेंगे, यह है कपडो का स्कल्ट मैनुफेक्शरिंग, जो बड़ी मोटर भी आपको हम दिखाते हैं नीचे साइड में यह देखिए बड़ी बड़ी से चलाना चाहो तो यह बड़ी से चल जाएगी नहीं तो इसी में यह ऊपर छोटी सभी चल जाएगी चोटी मोटर लगा लो अगले वीडियो फिर देखते हैं किसी और कि मैंनु फेश्टरिंग दिखाएंगे आपको